Hello everyone, this is Soma here and welcome to Build Career channel. आज हम करेंगे planning की बाकी बची हुई पार्ट को। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सो, सबसे पहले हम करेंगे single use plan को कवर। चलिए, क्या है single use plan समझते हैं। Single use plan वो plan होता है जो किसी प्रोजेक्ट के लिए, सिर्फ किसी एक प्रोजेक्ट के लिए तैयार किया जाता है। सिंगल यूज़ मतलब सिर्फ एक बार के यूज़ के लिए इसे तैयार किया जाता है। ये पर्टिकुलर किसी एक सिचुएशन पर बेस्ड होता है। जैसे हमने नाम से ही पता चल रहा है कि single use plan मतलब एक बार इस्तेमाल करने के लिए तैयार किया गया plan. सो ये plan प्रोजेक्ट के ड्यूरेशन पर डिपेंड करता है, जो कि हो सकता है कि ये एक दिन के लिए हो, एक हफ्ते के लिए हो, या फिर एक महीने के लिए भी ये हो सकता है। इस plan के अंडर क्या-क्या आते हैं? प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स आती है, साथ में Budget आते हैं और programmes इसके अंडर मेंटेन किए जाते हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे Standing Plan. क्या है Standing Plan? Standing Plan वो plan होता है जो कि डे टू डे वर्क को कैरी करने के लिए होता है, जिसमें कि बिजनेस की वर्किंग सही तरीके से स्मूथली चलती रहे, ये देखना ही इस plan का काम होता है। Standing Plan के अंदर क्या आता है? पॉलिसीज आते हैं, Methods आते हैं, rule और Procedures आते हैं। अब देखिए, plan के अकॉर्डिंग वर्क करेंगे तो क्या होगा, रोज़ तो इससे इफिशियंसी भी इंक्रीज होगी, कंपनी बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस करेगी। और इसे एक ही बार तैयार किया जाता है, पर ज़रूरत पड़ने पर इसे मॉडिफाई हम कर सकते हैं। तो ये हो गई Standing Plan. चलिए अब हम समझेंगे नेक्स्ट वाले को। नेक्स्ट है हमारा Objectives. Objectives क्या होता है? सो planning में सबसे पहला काम क्या होता है? Objectives सेट करना, राइट। अच्छा, Objectives होता क्या है? सो Objectives का मतलब है कि कंपनी की वो पोजीशन जहाँ पर फ्यूचर में कंपनी पहुँचना चाहती है। फॉर एग्जांपल, मान लो कि कंपनी की जो Objectives क्या है, उसे अब छः महीने के अंदर वो क्या चाहती है, कंपनी चाहती है कि अपना सेल को वो टेन परसेंट बढ़ा दे। टेन परसेंट वो क्या चाहती है कि अपना सेल को वो बढ़ा ले छः महीने के अंदर, सेल को इंक्रीज़ करे, इन्हेंस करे। तो ये क्या है, ये क्या है, ये है कंपनी की Objectives जो कि कंपनी को कवर करना है। Objectives हमेशा management जो कि टॉप पोजीशन पर होती है वो सेट करती है, और इसके साथ ये क्या होता है, ये रिटर्न फॉर्म में होता है, जिसे कि कंपनी में सबको पता चले कि उनकी Objectives क्या है, उन्हें क्या करना है, किस चीज़ के लिए आगे बढ़ना है। तो ये क्वांटिटेटिव टर्म में मेजरेबल है, देखिए इसके फीचर्स। साथ ही ये अचीवेबल है, अचीवेबल है तभी तो इसको Objectives बनाया गया है। साथ में इसके लिए टाइम लिमिट भी सेट की जाती है, और ये रिलेटेड किससे होती है, सिंगल टास्क रिजल्ट से रिलेट करती है। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं Strategy. Strategy क्या है? Strategy क्या है? एक्चुअली में ये सारे टर्म्स हमें थोड़े बहुत सब सबको आइडिया होता ही है कि ये क्या क्या है, पर हमें क्या जानना है कि बिजनेस में इसे किस तरह से अप्लाई किया जाता है, राइट। तो उसकी टेक्निकलिटी को, टेक्निकलिटी को हमें समझना होगा। Strategy क्या है? जब हम ऑब्जेक्टिव रेडी करते हैं तो उसे पूरा करने के लिए हमें क्या करना होगा, वो है Strategy. इसमें रिसोर्सेज एलोकेट करने से लेकर किस तरीके का एक्शन फॉलो करना है, ये सब आता है। Let's take an example, वही सेम एग्जाम्पल हम लेंगे कि कंपनी को टेन परसेंट अपना सेल इन्हेंस करना है छः महीने में, तो उस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए क्या कुछ न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करेगी कंपनी, या तो फिर कंपनी में, कंपनी न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करेगी, या फिर मार्केटिंग में कुछ चेंजेस लाएगी, या फिर कस्टमर को कुछ न्यू ऑफर्स देगी। तो ये सारी क्या है, स्ट्रेटजीज हैं, राइट। आई होप आपको क्लियर हो रहे होंगे पॉइंट्स सारे। चलिए अब देखते हैं Policy क्या होती है। पॉलिसीज, Policy क्या होती है? Policy कुछ डायरेक्शनल स्टेटमेंट होती है जो कि Strategy को तैयार करने के लिए Policy को क्या किया जाता है, बेस, Policy को बेस की तरह माना जाता है। और ये Policy जो रहती है कंपनी अपने क्लाइंट, कस्टमर वगैरह वगैरह सबको ये अपनी पॉलिसीज शेयर करती हैं, कंपनी अपनी पॉलिसीज बताती हैं। कुछ इंटरनल मैटर्स को छोड़कर पॉलिसीज जो क्या होती है सबके लिए होती है। फॉर एग्जाम्पल कंपनी की Policy है कि वो हर कस्टमर को की जो क्वायरीज होगी वो सॉल्व करने की कोशिश करेगी, जिससे क्या होगा, बाद में सेल इन्हेंसमेंट में उसे फ़ायदा मिलेगा। ये है कंपनी की Policy. नेक्स्ट चलिए देखते हैं Procedure. Procedure क्या होता है? Procedure, Procedure हम, हम समझेंगे क्या होगा Procedure. Procedure क्या है? स्टेप बाय स्टेप कैसे काम करना है, उसकी पद्धति क्या है, मतलब एक स्टेप के बाद दूसरा स्टेप कौन सा फॉलो करना है, ये है Procedure. जैसे कंपनी पहले क्या करेगी, रॉ मटेरियल परचेज करेगी, फिर उससे प्रोडक्ट तैयार करेगी, पैकेजिंग करेगी, फिर उसे मार्केट तक पहुंचाएगी और फिर आफ्टर सेल सर्विस भी प्रोवाइड करेगी। तो ये क्या हो गई, ये सारी हो गई Procedures. देखिए सीक्वेंस होती है, ये क्या होती है, स्टेप्स की सीक्वेंस होती है और इसे एक के बाद एक फॉलो करना होता है, तभी हम सारे काम पूरे सही तरीके से कर पाएंगे। नेक्स्ट चलिए देखते हैं, नेक्स्ट है हमारा रूल्स। Rule क्या होता है? Rule मतलब नियम, पता ही है हम सबको क्या करना है और क्या नहीं करना है, कौन से काम करने हैं और कौन से काम नहीं करने हैं। और इस rule को जो नहीं मानेगा उसे क्या होती है, पेनल्टी भी चार्ज की जाती है। सो ये बेसिकली कंपनी के डिसिप्लिन को मेंटेन करने के लिए होती है। देखिए फीचर्स क्या है, स्ट्रिक्टली इसे फॉलो किया जाएगा, ये डिसिप्लिन एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं programmes. Programme क्या होते हैं? Programme जो होता है कंपनी के प्रोजेक्ट का पूरा लेखा जोखा होता है। उसमें क्या क्या होता है? Budget आता है, उसकी रिसोर्सेज, ऑब्जेक्टिव, procedure, policy, साथ ही साथ रूल्स भी होते हैं कि हमें कौन कौन से रूल्स फॉलो करने हैं। हर एक चीज़ को डिटेल में बताया जाता है अंडर Programme, ठीक है। और ये हर लेवल पे प्रिपेयर किया जाता है, ऑर्गेनाइजेशन के हर लेवल पे प्रिपेयर किया जाता है। और हमने देख लिया कि ये सारी policy, goal, rule, procedure, इन सब की कॉम्बिनेशन होती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारी Methods. Method क्या है? Method मतलब तरीका, किस तरीके से हर procedure के टास्क को कंप्लीट करना है, सिंपल तरीके से इजी वे में कंप्लीट करना है और देखना है कि कंपनी के लिए कौन सा तरीका बेनिफिशियल साबित होगा। जैसे कि लेबर इंटेंसिव तरीका हो गया या फिर वो अपनी रिसोर्सेज को किस तरह से यूज़ करेगा, कौन से Method सबसे अच्छे होंगे जिससे कि टाइम, मनी और रिसोर्सेज सबकी बचत हो, ये Method के थ्रू देखा जाता है। इसके लिए ट्रेनिंग की जाती है, वर्कशॉप अरेंज की जाती है, सेमिनार, ये सारे ऑर्गेनाइज कंपनी करती है। तो इससे क्या होता है, कंपनी सारे कन्फ्यूजन को, कोई भी कन्फ्यूजन ना हो काम में वर्कर्स को, इससे अवॉइड किया जा सकता है थ्रू Method, ठीक है। चलिए अब लास्ट है हमारा Budget. Budget क्या होता है? Budget क्या है? किसी भी plan को अगर हम न्यूमेरिकल टर्म में शो करते हैं तो इसे हम क्या कहते हैं? Budget कहते हैं। तो जैसे कि फाइनेंशियल Budget हो गए, ऑपरेशनल Budget हो गए, कैश Budget, कैपिटल Budget वगैरह वगैरह, ये सारे क्या है, Budget के टाइप्स होते हैं। और ये बिजनेस की हर लेवल पे प्रिपेयर की जाती है। जैसे कि हम कहते हैं ना कि इस प्रोजेक्ट को करने के लिए हमें आ, इतने अमाउंट रिसीव हुए हैं और उसमें हमें इतने खर्च होंगे, साथ ही हमें कंपनी को इतनी प्रॉफिट होगी, तो ये क्या हो गई, Budget होती है। तो ये कंट्रोल करता है कैश के यूज़ को, राइट। Budget में हम क्या देखते हैं, कैश के यूज़ को ये क्या करता है, कंट्रोल करता है। तो ये हमारी हो गई Budget. आई होप आपको ये क्लास पसंद आई होगी। क्लास अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। Thank you.